किसान के लिए लगबग तीन लाख रुपे उसका स्टार्टिंग में खर्चा आता है रहबेट्स पलस केज इज यह से केज बने होते हैं फिडर बॉक्स होते हैं सर कुछ वाटर स्निपल लगी होती है उसके अलावा किसान का कोई जादा खर्च नहीं आता लाख रुपे उसके सैड के ओपर खर्चा आता है लाख से एक लाख वीश जार के आसपास लगबग चार सड़े चार लाख रुपे में किसान का एक काम चालू हो जाता है जैसे हम उसको सो रहबेट देते हैं जिसमें कि सत्तर फीमेल होती है और तीस मेल होते हैं सत्तर फीमेल जो हैं हर पिंतालिस जन में उसको सड़े तीन सो बच्चा वो निकालती है हमारी एवरेज के हिसाब से एक फिमेल से लगबग पांच बच्चों की अवरेज निकलती है, इन्टू सेवंटी करते हैं, तो लगबग सड़े तीन सो बेबी उसका निकलता है। सड़े तीन सो बेबी ज नबे दिन में बिकने के वो लाइक होता है, लगबग पोने दो दो केजी का उसका वजन हो जाता है, जो की मार्किट में लगबग एक लाग चालिस हजार के आसपास का सेल होता है, हमारे हिसाब से जो हम किसान को एग्रिमेंट देते हैं, लगबग हर 45 जनमें उसका जो प्रोडक्शन त्यार होता है, एक लाग चालिस हजार के आसपास का सेल करता है, हम उसमें लगबग 50-60% एक्सपेंस उसका मानते हैं, जिस लाइक कि वो दाना खिलाता है, या कोई मैडेशन से, या उसमें से कुछ मोटेलिटी हो जाती हैं, या फिर उसको हमारे पास छोड़ के जाने का ट्रांस्पोर्टिंग लगता है, उसको जो हम एवरेज निकाल के देते हैं, किसान को लगबग 25-30,000 का महीने का एक एवरेज हम निकाल के देते हैं, कि डेफिनेट उसको प्रोफिट आता है, क्या होता है कि जैसे ये पूरा हमारा फिमेल का पूरा लाइन, इधर में सर मेल का रहता है, सोरज निकलने से पहले हम एक अच्छा टाइम मानते हैं, क्रोसिंग के लिए, जैसे कि ये फिमेल जो होता है, तो फिमेल को उठा के हमें मेल के डोर में हमें डालना पड़ता है, मैं थोड़ा प्रैक्टिकली दिखा भी देता आपको, जैसलाई कि ये फिमेल होता है, तो हमें मेल के डोर में इसको डालना पड़ता है, सर करोसिंग के लिए, जो बच्चे देने का जो होता है, अठाइस से बटीस दिन का टाइम रहता है, सर बच्चे देने का फिमेल का, कि रेबिट के फीड में देखिए हराचारा जैसे होता है एक टाइम तो हम हराचारा डालते हैं सभी रेबिट्स को जैसे की बर्सीम हो गया जीजका हो गया सेकेंड एक एजूलूशन करके ग्रास आता है रेबिट के लिए वह काफी अच्छा और प्रोटिन्स वाला मलब हम बोलते है उसको दाने में जैसे नॉर्मल दाना होता है तो घर पे ग्रेंड हो जाता है कि जैसे मक्का हो गया सोवाबीन का खल हो गया सर्शो का खल हो गया अपना गेहूं का चोकर हो जाता है जाओं हो जाता है तो ये राइस पोलिस जैसे हो गया फैट के लिए ये सब च कोस्टिंग वाइज किसान को अच्छा रहता है कि बीसक रुपे केजी के अंदर में यह सब आज आता है कि अच्छा एक तो हम मीट के लिए भी सको सेल करते हैं प्लस जैसे गौर्मिट के लिए हम सब्सक्राइब को सप्लाई करते हैं जितने अपना यूनिस्टिय जोती है गरी कल्च उनिस्टी होती है वेक्षिन डिपार्टमेंट होते हैं उनमें दुआयों के लिए हम इसको इसका जो मीट जो होता है इसके अंदर कैस्ट्रोल जो है वो जीरो परसेंट होता है जैसे पॉल्ट्री को भी हम कंपेरिजन करते हैं इस बिजनस के साथ उसमें 64 डिजी जोती है रेबेट फार्मिंग के अंदर कोई ऐसी बेमारी नहीं है प्लस जो फैट है रेबेट मीट क का अच्छा माना गया है सर देखिए दोनों चीज मेंने इसमें देखी है और कम्प्यूटर एजूकेशन में भी और फार्मिंग में भी लिए रेबेट फार्मिंग में मुझे काफी अच्छा लगा व्लस प्रोफितेबल भी मेरे को ये बिजनस उसके जादा गुना प्रोग्रेस किया हूँ, मैंने जमीन भी अपना परचेज किया है, कुछ गाड़ी भी मैंने जोड़ा है, सहर में मैंने मकान भी लिया है, तो एक दो चीजे मैंने बहुत अच्छी मलब रेबिट फार्मिंग से किया है.